हाँ तो दोस्तों, जैसे आप अपने instagram को लॉगिन करते हो या आपको अचानक से यह लिखा आता है enter a previous password, आप जैसे ही देखो इस पर क्लिक करते हो तो previous password में आपको क्या डालना होता है, मतलब इसमें हम क्या लिखे जिससे हमकी ये problem है ये सॉल्व हो जाए। तो आपको भी ऐसा आ रहा है problem, तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा enter a previous password में आपको क्या एंटर करना है जिससे आपकी ये problem फिक्स हो जाए, वो भी बस एक मिनट के अंदर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हाँ तो दोस्तों देखो, जैसे आप आ जाते हो instagram लॉगिन पेज पे तो आप सिंपल सा यहाँ देख सकते हो, आप जो भी आपका मोबाइल नंबर है, यूज़र नेम है या ईमेल आईडी है, जो भी आपको याद है वो डाल सकते हो आप। अब यह नीचे का ऑप्शन मिलता है आपको फॉरगेट your password का, सिंपल सा आप इस पर क्लिक कर देते हो। देन जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यह एक ऑप्शन आता है आपको लॉगिन हेल्प में, देख सकते हो फाइंड your account का। तो सिंपल सा आप इसमें भी अपना कोई भी ईमेल आईडी या अपना जो भी email ID, phone number, user name जो भी आपको याद है वो डाल सकते हो आप। तो सिंपल सा आप मैं यहाँ डाल देता हूँ, देख सकते हो मैं यहाँ लिख देता हूँ मेरी ईमेल आईडी याद है मुझे। तो सिंपल सा ईमेल आईडी डालने के बाद यह एक ऑप्शन मिलता है नीचे नेक्स्ट का। सिंपल सा यह नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो अभी यहाँ मुझे ऑप्शन आ रहे हैं काफ़ी सारे। मेरे को देखो यह देख सकते हो जीमेल से भी लॉगिन कर सकता हूँ, मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकता हूँ। तो आपका क्या है, यह मोबाइल नंबर नहीं भी हो सकता है, जीमेल आईडी नहीं भी हो सकता है, आपको यह पासवर्ड भी नहीं पता हो सकता है। आपने नया मोबाइल लिया है तब भी आप इसमें लॉगिन करने के लिए क्या करते हो, कैन रीसेट your password पे क्लिक कर देते हो। सिंपल सा मैं भी यह क्लिक कर देता हूँ। सेम problem का सोल्यूशन आपके सामने लाइव बता रहा हूँ, तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है। देख सकते हो आपको यह बता रहा है कि आप इसमें क्या चूज़ करना चाहते हो, किसके द्वारा आप अपनी ओटीपी द्वारा करना चाहते हो या ट्राई अगेन करना चाहते हो। तो मैं देखो ट्राई अनदर वे, मेरे पास ना मोबाइल नंबर है ना जीमेल आईडी है, मुझे इससे अलग तरीका चाहिए बट मेरा अकाउंट लॉगिन होना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ट्राई अनदर वे पे क्लिक करूँगा। देख सकते हो ट्राई अनदर वे पे क्लिक करने के बाद अब यह मेरे को क्या बता रहा है, आप instagram अकाउंट में क्या problem आ रही है। तो आपको देखो इसमें क्या देख सकते हो, देखो my account was hacked, my account was disable, जो भी आपके इसमें आ रहा होगा problem वो डाल सकते हो आप। तो सिंपल सा मैं यहाँ डाल दूंगा, देखो ऊपर देखो या I forget my password and can reset it. तो सिंपल सा ये डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो अब यह बता रहा हूँ आपकी एक सेल्फी लेनी होगी। तो आपको क्या करना है, yes take a selfie video confirm my account, simple इस पर क्लिक करके आपको या नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ये पेज आ जाता है, देख सकते हो। आपको जैसे ही इस पर कर देते हो तो आपको ये आता है enter a previous password. तो मैं आपको पूरा या समझा देता हूँ ए टू जेड तक का, फिर आपको इसके बाद कोई problem नहीं आएंगी। तो सिंपल सा इसका मतलब यही है, आप तो सबसे पहले तो ये आपका फैमिली मेम्बर या आपके फ्रेंड्स ने आपका पासवर्ड चेंज किया है तभी आपको ये problem आती है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके instagram अकाउंट का किसी ने पासवर्ड चेंज किया है और वो पासवर्ड आपको नहीं पता है जब भी आपको ये problem आती है तो आपका पासवर्ड बदल चुका है, इतना तो आपको कन्फर्म होना चाहिए। देन आप बात करते हैं अब ये problem previous password इसका क्या फंडा है। तो इसका इतना ही फंडा है, अगर आपका अकाउंट है और आपको जिसका जो अभी करंट पासवर्ड है, जो आपका लाइव पासवर्ड है, उससे पहले कौन सा पासवर्ड आपने रखा था वो पासवर्ड आपको याद रहना चाहिए। अगर आप वो पासवर्ड याद रखते हो, मतलब जो अभी पासवर्ड है उसके पहले कौन सा पासवर्ड था, तो आप याद रखते हो तो आप इसे इजीली लॉगिन कर सकते हो। तो जो भी आपका अभी पासवर्ड है उसके पहले कौन सा पासवर्ड था उसको आपको previous password में एंटर कर देना है, देन फिल करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, आपका अकाउंट hundred and one percent login हो जाएगा। क्या होता है जब भी आपका कोई फ्रेंड्स या आपका फैमिली मेम्बर ने आपका पासवर्ड चेंज किया है तो आपका यहाँ से ये अकाउंट है ना वो लॉगिन नहीं हो पाता है, तो आपका यहाँ से पासवर्ड भी चेंज नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, इसमें आपको अपना previous password डालना है, पहले वाला पासवर्ड, देन आप अपने अकाउंट को ईजिली लॉगिन कर सकते हो। तो कोई problem नहीं है। अगर आप इसे कुछ भी problem आ रही होंगी इससे रिलेटेड तो आप instagram पे आ सकते हो, मैं instagram की आईडी दे दूंगा, उस पर मैसेज करना, मैं आपको उस पर problem सॉल्व कर दूंगा। वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.